तो ये है आठ के वी ए का जनरेटर और हम चेक करने वाले हैं यहाँ पे अल्टरनेटर, इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो पहले क्या करते हैं, इसमें एक सौ वाट का बल्ब से ज़्यादातर अच्छे से चेक होता है, लगा कर और चालू करके चेक करते हैं। सप्लाई नहीं आया है तो यहाँ साइड में एक लोड डाइवोड पैनल है, इसको यहाँ से खोल लेंगे और देखेंगे यहाँ से इसका काफ़ी रफ दिख रहा है, तो इसको पहले हम डायरेक्ट कर लेंगे, यानी एक लोड एक साइड का एक एक साइड का दोनों को आपस में डायरेक्ट कर लेंगे। जैसे कि देखेंगे जो एक वायर होता है और एक फिर जाता है कार्बन से, तो उसके पहले यहाँ पे दोनों को आपस में शॉर्ट कर लेंगे। और फिर एक और है बचा हुआ अपने पास जो कि डायरेक्ट ऊपर चला जाता है, ब्रिज रेक्टिफायर जहाँ बनता है वहाँ पे, तो इनको भी डायरेक्ट कर लेंगे, यानी आपस में कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ से लोड लोड डाइवोड जो है इसको निकाल देंगे। इससे होगा कि अगर यहाँ का प्रॉब्लम होगा तो बिल्कुल इतना ही पे सही हो जाएगा। उसके बाद फिर एक बार और स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं। तो एक बार और इसको स्टार्ट किया जा रहा है। अगर यहाँ से लोड डाइवोड से प्रॉब्लम होगा तो बिल्कुल ये सही हो जाएगा। तो यहाँ से प्रॉब्लम नहीं है, अभी तक एलईडी नहीं जला क्योंकि अपने पास सौ वाट नहीं है, इसलिए एलईडी चेक किया जा रहा है। बाद में तो मल्टीमीटर से भी चेक किया जा सकता है। तो यहाँ से प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद इसका आप लीड टेस्ट करेंगे या फिर ऊपर का डाइवोड चेंज करते हैं एक बार। कभी-कभी डाइवोड ख़राब होने की वजह से भी इसमें सप्लाई नहीं आता है, तो यहाँ से ऊपर का डाइवोड चेंज कर लेंगे और दूसरा इसमें चौवन जीरो आठ के लगाते हैं डाइवोड और उसके बाद इसको चेक करते हैं। तो ये है अपने पास चौवन जीरो आठ का डाइवोड। तो डाइवोड लगाना काफ़ी ईजी है, दो का प्लस एक तरफ, दो का माइनस एक तरफ रखा जाता है। जो पतले वायर होते हैं उसमें उसी पे एक साइड प्लस और एक साइड माइनस किया जाता है और करंट नहीं देने पे उसको चेंज कर लेते हैं, प्लस की जगह माइनस, माइनस की जगह प्लस। तो ब्रिज रेक्टिफायर तैयार किया जा रहा है। उसके बाद फिर एक बार और इसको सप्लाई चेक करेंगे कि अपना ओके हो रहा है या फिर नहीं। उसके बाद लीड इसका यानी लूप टेस्ट करते हैं। तो इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे, लूज कनेक्शन नहीं रहे, और फिर चालू करते हैं। देखेंगे चालू हो गया, लेकिन अभी भी सप्लाई नहीं दे रहा है और कहीं स्पार्क भी नहीं हो रहा है। तो इसको मल्टीमीटर से इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो ये तो बिल्कुल सही बता रहा है, जो मोटा वाला वायर होता है वो तो बिल्कुल कंटिन्यूटी सही बता रहा है, लेकिन इसके बाद हम चेक करेंगे पतला वाला। यहाँ पे पतला वाला यानी जो फील्ड में जो एक तो मोटा वायर से वाइंडिंग होता है और एक पतले वायर से वाइंडिंग होता है। इसमें जो प्रॉब्लम है वो पतले वाले वायर जो हैं वहाँ से कहीं ब्रेक है या फिर जला हुआ है, तो यानी प्रॉब्लम जो भी है इसमें पतले वाले वायर से है। तो इसको पूरा बॉडी को ओपन करने के बाद अब खोल के इसको एक एक कॉइल को चेक करना होगा, इसमें प्रॉब्लम किसमें है और किसमें नहीं है।